नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज मैं फिर लेकर आई हूँ एक और राजस्थान की फ़ेमस स्वादिष्ट सब्ज़ी की रेसिपी। इस सब्ज़ी को मैं बिना प्याज, बिना लहसुन और बिना टमाटर के साथ बना करके तैयार करूँगी। ये सब्ज़ी देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। इन दिनों राजस्थान के जो मारवाड़ इलाके में इस सब्ज़ी को बहुत बनाया और खाया जाता है। तो आइए दोस्तों, देखते हैं हम इस स्वादिष्ट सब्ज़ी को कैसे बना करके तैयार करते हैं। इस सब्ज़ी को बनाने के लिए दोस्तों मैंने ये फ्रेश ककड़ी ली है। इन्हें मैंने साफ़ अच्छी तरह से धो लिया है। ये वज़न में लगभग 400 ग्राम है। बाकी आप अपनी घर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से लीजिएगा। इन ककड़ी को मैंने दोनों तरफ़ से ट्रिम करके छोटे छोटे पीसेस में इस तरीके से काट लिया है। दोस्तों, ककड़ी काटने से पहले उसे टेस्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि कई बार ककड़ी कड़वी निकलती है, ताकि हमारी सब्ज़ी ख़राब ना हो। कढ़ाई में दो टेबल स्पून तेल गरम करके आधा चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। जीरा क्रेकल होने पर मैं इसमें ये सात आठ काजू हैं, इनको दो हिस्सों में कर लिया है, इसे डाल दूँगी। साथ में पंद्रह से बीस किशमिश डाल दूँगी। दोस्तों, ये ऑप्शनल है, इच्छा है डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। अब एक साबुत लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता डालकर हल्का सा इसे मिला लूँगी। जैसे ही हमारे किशमिश हल्का सा फूलने लगे, इसमें कटी हुई ककड़ी डाल दूँगी और इन्हें हल्का सा मैं मिला लूँगी। दोस्तों, यहाँ एक चीज़ का ध्यान रखें, जैसे हमारा तेल गर्म हो जाता है तो हींग जीरा वगैरह डालने से पहले हम गैस की फ्लेम धीमी कर लेंगे। ऐसा करने से हमारे मसाले जलते नहीं हैं, तड़का अच्छा तैयार होता है। अब स्वाद के अनुसार एक एक छोटी चम्मच नमक, लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर और सब्ज़ी को अच्छा कलर देने के लिए एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। देखिए, सभी मसाले हमारी ककड़ी में अच्छी तरह से मिल गए हैं। अब हम इसमें एक टेबल स्पून पानी डालकर हल्का सा इसे मिला लेंगे। ऐसा करने से हमारे मसाले जलेंगे नहीं और ढककर धीमी फ्लेम पर ककड़ी सॉफ्ट होने तक पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। इस सब्ज़ी को हम दो पार्ट में पकाएँगे। अब इसके लिए मैं दही तैयार करूँगी। तो दही मैंने एक कटोरी में छलनी से छान करके बिल्कुल स्मूथ बना लिया है। दोस्तों, दही खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए। अब मैं इसमें एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और ग्रेवी को अच्छा कलर देने के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल दूँगी। और दोस्तों, यहाँ एक चीज़ का ध्यान रखें, मैं अभी इसमें नमक नहीं डाल रही हूँ। यदि आप बिगिनर्स हैं तो स्टार्टिंग में दही में कभी भी नमक ना डालें, जब ग्रेवी में बॉईल आ जाए तभी नमक डालें। दोस्तों, मैं इस ग्रेवी में नमक नहीं डालूँगी क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया है, इस सब्ज़ी को मैं दो पार्ट में बना रही हूँ। तो पहले पार्ट में मैंने ककड़ी की सब्ज़ी को जो छौंका है उसमें मैं ऑलरेडी नमक डाल चुकी हूँ। कढ़ाई में तीन टेबल स्पून तेल गरम करके एक चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच हींग डालकर क्रेकल होने देंगे। दो साबुत लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता डाल देंगे और इन्हें हल्का सा मिला लेंगे। दोस्तों, ये सब डालते समय हमें गैस की फ्लेम धीमी कर लेनी है। अब दो कटी हुई बारीक हरी मिर्च और एक इंच अदरक को टुकड़े को क्रश करके डाल करके इन्हें हल्का सा मिला लेंगे। अब इसमें मैंने जो मसाला मिली हुई दही है इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालूँगी और लगातार लो फ्लेम पर चलाते हुए इसे बॉईल आने दूँगी। देखिए, दही में बॉईल आ गया है। अब हम दोबारा थोड़ा सा दही मसाला मिला हुआ और डाल देंगे। सेम इसी तरीके से इसे धीमी फ्लेम पर लगातार चलाते हुए बॉईल आने दूँगी। ऐसा करने से दही हमारा फटता नहीं है। और मैंने एक कटोरी दही को तीन बार में डाला है और देखिए इसमें बॉईल आ गया है और इससे जो है तेल भी सेपरेट हो गया है। आइए अब हम ककड़ी को देखते हैं। ककड़ी भी हमारी पकते हुए पाँच मिनट हो गया है और देखिए ये भी थोड़ा सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इस ककड़ी को जो दही की हमने ग्रेवी बनाई है उसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। दोस्तों, यदि इस सब्जी को आप थोड़ा सा सूखा मिला मिला खाना पसंद करते हैं तो पानी ना डालें, इसी तरह पाँच मिनट के लिए ढक दें, सब्जी तैयार हो जाएगी। लेकिन मेरे घर में हल्का ग्रेवी पसंद करते हैं तो मैं आधा कटोरी पानी दही वाली कटोरी में डालकर मिलाकर डाल दूँगी और अच्छे तरह से मिला लूँगी। अब इस सब्जी को मैं ढक करके लगभग पाँच मिनट के लिए धीमी फ्लेम पर पकने दूँगी। मेरी सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। आइए मैं लिड हटा करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी शानदार कलर के साथ मेरी दही वाली ककड़ी की सब्जी बन करके तैयार हुई है। अब मैं इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल दूँगी। और दोस्तों, इस सब्जी में पुदीना बहुत अच्छा लगता है। यदि आपके पास फ्रेश पुदीना है उसे डालिए, मेरे घर में फ्रेश पुदीना नहीं है तो ये सूखा पुदीना आधा चम्मच क्रश करके डाल करके मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब गैस की फ्लेम बंद कर दूँगी और पाँच मिनट के लिए सब्जी को ऐसे ही ढका रहने दूँगी। उसके बाद मैं आपको सब्जी का टेक्सचर दिखाती हूँ। पाँच मिनट बाद लिड हटा करके देखते हैं। देखिए हमारी सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है और इसका टेक्सचर देखिए कितना परफेक्ट क्रीमी टेक्सचर बन करके तैयार हुआ है। अब इस स्टेज पर मैं इसमें बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च डाल करके मिला दूँगी। ये मिर्च मेरी तीखी नहीं है, बाद में मिर्च डालने से इसकी बाइट बहुत अच्छी लगती है। लीजिए हमारी दही वाली ककड़ी की सब्जी बन करके तैयार है। तैयार सब्जी को सर्विंग ट्रे में निकाल लीजिए। देखिए कितनी स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार हुई है।
और कटी हुई हरी मिर्च से गार्निश कीजिए। लीजिए, हमारी दही वाली ककड़ी की सब्ज़ी बनकर के तैयार है। गर्मा गर्म रोटी, पराठे या पूड़ी के साथ खाने का आनंद उठाइएगा। तो दोस्तों, गर्मी का सीज़न है, ककड़ी बहुत आ रही है, इसकी तासीर ठंडी होती है, दही की तासीर भी ठंडी होती है, तो आप दही के साथ इस ककड़ी की सब्ज़ी को बनाइएगा और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। धन्यवाद।